तो कहानी बिल्कुल वहीं से शुरू होती है जहां पर पहला पार्ट खत्म होता है। हम देखते हैं चुन्नीलाल को, जो कि भटकती भोसड़ी को अपनी कार से कुचलने के बाद अपने पेरेंट्स को कहता है कि अब मुझे बेबीसिटर की कोई जरूरत नहीं है। जिसके बाद हम देखते हैं कि दो साल बीत चुके हैं और चुन्नीलाल अब बड़ा हो चुका है, लेकिन अभी भी वो बहुत बड़ा फट्टू ही है और उसे हर रात वही डरावने सपने आते रहते हैं। फिर अगले दिन जब चुन्नीलाल स्कूल जाता है तो वो हमें बताता है कि उस रात में बहुत ही मुश्किल से अपनी गांड बचाकर जिंदा बच पाया, लेकिन भटकती भोसड़ी ने उस रात का कोई भी सबूत नहीं छोड़ा, जिस वजह से न तो पुलिस वालों ने उस पर यकीन किया और न ही उसके पेरेंट्स ने। सभी को लगा कि ये बावली गांड पागल हो चुका है। जिसके बाद स्कूल में हर कोई उसे परेशान करने लगा। फिर स्कूल के बाद वहां पर गंगू गंडमरी आती है, जिसको देखकर हमें लगता है कि शायद अब वो चुन्नीलाल की गर्लफ्रेंड बन चुकी होगी, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि उसे भी लगता था कि चुन्नीलाल पागल है और वो भटकती भोसड़ी की कहानी अपने मन से सुना रहा है। तभी चुन्नीलाल उसे कहता है कि तुम्हें तो उस रात का पता है ना, हम दोनों भटकती भोसड़ी से छुप रहे थे। लेकिन इस पर गंगू गंडमरी कहती है कि हम लोग छुप तो रहे थे, लेकिन मैंने वहां पर किसी भी भटकती भोसड़ी को देखा ही नहीं था। इसी दौरान वहां पर गंगू गंडमरी का बॉयफ्रेंड बावली झालर आता है, जो उसे कहता है तो आज रात तुम घोड़ी बनने के लिए तैयार हो। अभी सुनकर चुन्नीलाल को बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो बेचारा कुछ कर भी नहीं सकता था। जिसके बाद बावड़ी झालर गंगू गंडमरी को अपने साथ लेकर चला जाता है। इसके बाद जब सभी क्लास में होते हैं तभी वहां पर एक नई स्टूडेंट शालू शौकीन आती है, जिसका दूसरे शहर से एक एक्सचेंज स्टूडेंट के तौर पर ट्रांसफर हुआ था। फिर शालू शौकीन सभी को अपने बारे में बताते हुए कहती है कि मुझे घचाघच की फिल्में देखना बहुत पसंद है और साथ ही मैं प्रेग्नेंट भी हूँ, इसलिए तुम सभी भोसड़ी वाले मेरे से दूर ही रहना। जिसके बाद उसके पिछवाड़े में पता नहीं क्या चुलसी मचती है, वो अचानक जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर देती है। फिर उसी रात हम चुन्नीलाल को देखते हैं, जो कि गंगू गंडमरी के साथ वीडियो कॉल पर बात कर रहा होता है। अब गंगू गंडमरी की बड़ी बड़ी चूचियां देखकर चुन्नीलाल एक्साइटेड हो जाता है और अपनी हाथ गाड़ी चलाने के लिए वहां पर पड़ा हुआ लोशन उठा लेता है। इसी दौरान वहां पर उसका बाप भी आ जाता है और चुन्नीलाल को देखकर उसे लगता है कि शायद ये अब अपनी हाथ गाड़ी चलाने वाला है, इसलिए वो उसे देखकर बहुत खुश होता है और कहता है कि बेटा ध्यान रखना, अपनी पिचकारी से लैपटॉप की स्क्रीन गंदी मत कर देना। जिसके बाद वो उसे बेस्ट ऑफ लक बोलकर वहां से चला जाता है। फिर अगली सुबह जब चुन्नीलाल अपने स्कूल के लिए रेडी हो रहा होता है तो जाने से पहले वो वहां पर एक कॉलेज का फॉर्म देखता है, जिस कॉलेज में दिमाग से पैदल हो चुके बच्चों को भेजा जाता था। उसी फॉर्म पर आज एक बजे की अपॉइंटमेंट लिखी हुई थी, जिसको देखकर चुन्नीलाल समझ जाता है कि उसके पेरेंट्स उसे इस दिमाग से पैदल वाले कॉलेज में भेजने वाले हैं। फिर चुन्नीलाल ये बात स्कूल में गंगू गंडमरी को बताता है, जिसको देखकर वो कहती है कि ये सभी लोग चूतिए हो गए हैं, अच्छा होगा कि तुम ये शहर छोड़कर कहीं दूर चले जाओ अपने दिमाग को हल्का करने। फिर वो उसे कहती है कि हम इस वीकेंड को लेक पर जा रहे हैं और तुम हमारे साथ चलो। अब पहले तो चुन्नीलाल उसे मना कर देता है, लेकिन जब गंगू गंडमरी उसे कहती है कि हम वहां पर दिन रात घचाघच करेंगे तो ये सुनकर चुन्नीलाल खुश हो जाता है और उसे हाँ बोल देता है। फिर क्लास के दौरान चुन्नीलाल उस नई लड़की शालू शौकीन को घूरता जा रहा था, क्योंकि पूरे स्कूल में उसके बारे में एक अफवाह फैली थी कि उसने बचपन में अपने माँ बाप को मार डाला था। तभी क्लास खत्म होते ही चुन्नीलाल का टीचर उसे कहता है कि तुम्हें प्रिंसिपल ने अपने कैबिन में बुलाया है और शायद वहां पर तुम्हारे मॉम डैड भी हैं। अभी सुनकर चुन्नीलाल समझ जाता है कि वो उसे उसी मेंटल कॉलेज में ले जाने के लिए आए हैं। तभी वहां पर गंगू गंडमरी आती है और उसे कहती है कि अब तुम डिसाइड कर लो कि तुम्हें क्या करना है। अब क्योंकि चुन्नीलाल उस मेंटल कॉलेज में नहीं जाना चाहता था, इसलिए वो भागकर वहां से बाहर आ जाता है, जहां पर गंगू गंडमरी अपनी कार रेडी करके पहले से उसका वेट कर रही थी। अब चुन्नीलाल को लगता है कि आज तो वो पूरे दिन गंगू गंडमरी की दबा कर लेगा, लेकिन तभी वहां पर उसका बॉयफ्रेंड और उसके दोस्त भी आ जाते हैं और वो सभी भी उसके साथ लेक पर मस्ती करने वाले थे। वहीं दूसरी तरफ चुन्नीलाल के पेरेंट्स उसे ढूंढते हुए गंगू गंडमरी के घर पहुंचते हैं, जहां पर वो गंगू गंडमरी के बाप से पूछते हैं कि क्या तुमने हमारे चूते बेटे को कहीं देखा है, वो तुम्हारी बेटी के साथ स्कूल बंक करके कहीं पर चला गया। इस पर गंगू गंडमरी का बाप उन्हें कहता है कि तुम चिंता मत करो, मेरी बेटी उसे गचागच करने के लिए कहीं पर ले गई होगी और जब वो उससे अच्छे से अपनी पिंकी पिटवा लेगी तो वो खुद ही उसे उसके घर छोड़ जाएगी।
लेकिन जब उसे पता चलता है कि गंगू गंडमरी अपने साथ उसकी कार भी ले गई तो ये देखकर गंगू गंडमरी का बाप पागल हो जाता है और उनको कहता है कि अगर इस बार मेरी कार के साथ कुछ भी हुआ तो मैं तेरे चूतिए बेटे की गांड मार दूंगा। उधर चुन्नीलाल और बाकी सब लेक पर पहुंच जाते हैं जहां पर उन्हीं के जैसे और भी टीनेजर्स आए हुए थे और वो सभी नंगे होकर नाच रहे थे। फिर रात को वो सभी एक बोट पर चले जाते हैं और समुद्र के बीचों बीच पार्टी करने लगते हैं। फिर वो सभी मिलकर seven minutes in heaven game खेलते हैं जिसमें चुन्नीलाल और गंगू गंडमरी को सात मिनट के लिए एक साथ एक क्लोजेट में रहना होता है। तभी मनोज मंगा बावली झालर से कहता है कि तूने अपनी गर्लफ्रेंड को उस चूते के साथ क्यों जाने दिया। इस पर बावली झालर कहता है कि भाई तू चिंता मत कर, उस चूते का तो कभी खड़ा ही नहीं होता तो वो कुछ कर भी नहीं पाएगा। लेकिन वहीं क्लोजेट में गंगू गंडमरी को ठरक चढ़ी होती है, इसलिए वो चुन्नीलाल को दबोच लेती है और उसे दबाकर चूसना शुरू कर देती है। अब इसे चुन्नीलाल को भी मजा आने लगता है, जिसके बाद वो भी उसका साथ देता है और उसे चूसने लगता है। फिर क्लोजेट से बाहर आने के बाद मनोज मंगा कहता है कि मुझे भी अब नखरीली झांट के साथ क्लोजेट में जाना है, लेकिन नखरीली झांट उसे मना कर देती है और कहती है कि मैं तेरे जैसे चूते के साथ तो कभी नहीं जाऊंगी। अब ये सुनकर मनोज मंगा निराश हो जाता है और वो चुन्नीलाल से पूछने लगता है कि चूतिया आजकल तू ये क्या अफवाह फैला रहा है कि कुछ शैतान की पूजा करने वाले लोग तुझे मारना चाहते थे। इस पर चुन्नीलाल कहता है कि मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता। मनोज मंगा कहता है कि भाई मुझे भी बता दे, मुझे भी शैतान के साथ सौदा करना है। तभी गंगू गंडमरी उन्हें कहती है कि भोसड़ी वालों बस करो, चुन्नीलाल यहाँ पर सिर्फ मजे करने आया है, शैतानों के साथ सौदा या किसी शैतानी किताब के बारे में बात करने नहीं। अब ये सुनकर चुन्नीलाल को थोड़ा शक होने लगता है और वो गंगू गंडमरी को कहता है कि मैंने तुम्हें शैतानी किताब के बारे में कब बताया। गंगू गंडमरी कहती है कि तुमने बताया था, शायद तुम्हें याद नहीं होगा। चुन्नीलाल कहता है कि मैंने तो नहीं बताया, अब बताओ कि तुम्हें कैसे पता चला। तभी गंगू गंडमरी कहती है कि मैंने भी उसमें अपना नाम लिखा था और तभी वो नखरीली झांट का गला काट देती है। अभी देखकर चुन्नीलाल के दिमाग का भोसड़ा हो जाता है और वो कहता है कि बहनचोद ये क्या हो गया। गंगू गंडमरी कहती है कि मैंने भी शैतान के साथ सौदा किया था और अब हमें तुम्हारा खून चाहिए। हमने सोचा था कि हम तुम्हें दारू पिलाकर बेहोश कर देंगे और फिर चुपचाप तुम्हारा खून निकाल लेंगे, लेकिन अब तुम्हें सब कुछ पता चल चुका है, इसलिए तुम्हें भी मरना पड़ेगा। अभी देखकर चुन्नीलाल घबरा जाता है और वहां से भागने लगता है, लेकिन तभी वहां पर मुठल मैक्स आ जाता है जो कि पिछले भाग में फांसी पर लटक कर मर गया था। चुन्नीलाल उसे कहता है कि भोसड़ी के तू वापस कैसे जिंदा हो गया। पर तभी वहां पर डामर का टुकड़ा भी आ जाता है और देखते ही देखते वहां पर कातिल हसीना भी आ जाती है और सोनिया सुहागरात भी। अब उन सभी को वापस देखकर चुन्नीलाल की फटकर चार सौ चौसठ हो जाती है और उसे समझ नहीं आ रहा था कि बहनचोद ये लोग वापस जिंदा कैसे हो गए। तभी कातिल हसीना उसे बताती है कि हम सभी भूत हैं और हमें सुबह होने से पहले तुम्हारा खून चाहिए, क्योंकि उसी की ही मदद से हम वापस जिंदा हो सकते हैं। अब सभी मिलकर उसका खून लेने के लिए उसके पास आने लगते हैं, लेकिन इसी दौरान वहां पर शालू शौकीन भी आ जाती है। अब ये सब देखकर उसे लगता है कि शायद ये सभी मिलकर ग्रुप में गचागच करने वाले हैं, इसलिए वो वहां से चली जाती है। तभी मौका देखकर चुन्नीलाल भी वहां से निकल जाता है और भागते हुए सीधा शालू शौकीन के पास जाता है जो कि वहां से जा रही होती है। वो उसे कहता है कि भोसड़ी की जल्दी भगा, नहीं तो ये सभी लोग मिलकर मेरी गांड मार लेंगे। जिसके बाद शालू शौकीन अपनी जेट स्की को शुरू करती है और वो दोनों वहां से निकल जाते हैं। फिर वो दोनों वहां से भागते हुए एक आइलैंड पर आ जाते हैं जहां पर शालू शौकीन उसे पूछती है कि बहनचोद ये सब क्या था। इस पर नुन्नीलाल उसे सब कुछ सच बता देता है कि इन बहन के लोगों ने शैतान से सौदा किया है ताकि इन्हें इनकी मनचाही जिंदगी मिल सके। फिर शालू शौकीन पूछती है कि अब हम क्या करेंगे, जिस पर चुन्नीलाल कहता है कि बस अब हमें सुबह होने तक बचे रहना है। वहीं बोट पर हम उन सभी चूतियों को देखते हैं जो कि एक दूसरे को गालियां दे रहे होते हैं कि तुम्हारी वजह से ही वो लोग यहाँ से भाग गए। लेकिन तभी गंगू गंडमरी पानी में पेट्रोल तैरता हुआ देखती है जो कि शालू शौकीन की जेट स्की से निकल रहा था। फिर वो उसमें आग लगा देती है जो कि सीधा आकर उनकी जेट स्की में लगती है और वो तबाह हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि शालू शौकीन इन सब लफड़ों में नहीं पड़ना चाहती थी, इसलिए वो चुन्नीलाल को वहीं छोड़कर वहां से जाने लगती है। फिर कुछ ही दूर जाने पर उसे एक आदमी दिखाई देता है और वो उसे पूछती है कि क्या आप मुझे वापस टाउन तक छोड़ सकते हैं, लेकिन वो आदमी तो एक नंबर का ठरकी था और उसने कई सालों से किसी भी लड़की के साथ घचाघच नहीं किया था, इसलिए वो शालू शौकीन को कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ तो दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हें घोड़ी बनाना चाहता हूँ। फिर वो उसे दबोचने के लिए उसके पास आने लगता है, लेकिन तभी वहां पर चुन्नी लाल आ जाता है और शालू शौकीन को लेकर वहां से भाग जाता है। फिर वो दोनों भागकर उस आदमी की कार में बैठ जाते हैं, लेकिन तभी वो सामने सोनिया सुहागरात को देखते हैं जो कि अपने हाथ में एक फ्लेम थ्रोअर लेकर खड़ी होती है। फिर वो उससे सबसे पहले उस आदमी को जलाती है और फिर उन दोनों को भी जलाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी चुन्नीलाल भाईजान की तरह उसके ऊपर कार चढ़ा देता है और फिर जैसे ही वो उस कार को रोकता है तभी उसके ऊपर रखा एक सर्फ बोर्ड आकर सीधा सोनिया सुहागरात के मुंह पर लगता है और उसके मुंह का कचूम्बड़ हो जाता है। तभी बाकी के चूतिए भी स्टाइल मारते हुए वहां पर पहुंच जाते हैं, जिनको देखकर चुन्नीलाल और शालू शौकीन वहां से भाग जाते हैं। फिर वो दोनों आगे बढ़ ही रहे थे कि तभी वहां पर कातिल हसीना बंदूक लेकर आती है और उसे कहती है कि तेरी वजह से मेरी एक चूची पंचर हुई थी, लेकिन इस बार मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। जिसके बाद वो टशन में आकर हवा में गोलियां चलाने लगती है, लेकिन तभी एक गोली वापस आकर उसकी चूची में लग जाती है और उसकी चूची फिर से पंचर हो जाती है। अब ये देखकर कातिल हसीना गुस्से से पागल हो जाती है और उन दोनों को मारने के लिए उनके पीछे भागने लगती है, लेकिन इसी दौरान वो दो चट्टानों के बीच में अटक जाती है और चुन्नीलाल से कहती है कि प्लीज तुम मुझे बचा लो, मैं तुम्हें छोड़ दूंगी। लेकिन तभी चुन्नीलाल और शालू शौकीन उसके पैरों पर लटक जाते हैं और उसके पैरों को खींचते हुए उसके सिर को धड़ से अलग कर देते हैं। अब कातिल हसीना तो टपक चुकी थी, लेकिन तभी वहां पर मुट्ठल मैक्स आ जाता है और एक कुल्हाड़ी लेकर उनको मारने की कोशिश करने लगता है, लेकिन तभी चुन्नीलाल उसके टट्टों पर एक जोर की लात मारता है और शालू शौकीन को लेकर वहां से भाग जाता है। फिर वो दोनों भागकर एक बोट पर चढ़ जाते हैं और वहां से भागने लगते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि मुट्ठल मैक्स भी एक ऐसा कीड़ा था जो कि किसी से चिपक जाए तो उसे आसानी से नहीं छोड़ता, जिसके बाद वो चूतिया भी उनको मारने के लिए उनके पीछे आने लगता है। इसी दौरान शालू शौकीन उसे जलाने की भी कोशिश करती है, लेकिन इससे मुट्ठल मैक्स को कोई फर्क नहीं पड़ता और वो फिर से उनको मारने के लिए उनके पास आ जाता है। लेकिन तभी चुन्नीलाल बोट का इंजन शुरू कर देता है, जिससे उस बोट पर लगा हुआ पंखा मुट्ठल मैक्स को अपनी तरफ खींच लेता है और उसके शरीर के टुकड़े कर देता है। वहीं गंगू गढ़मरी और बाकी के लोग भी आ जाते हैं, जहां पर मुठल मैक्स को मरा हुआ देखकर बावड़ी झालर की गांड फट जाती है और वो गंगू गंडमरी को कहता है कि अब मुझे शैतान से कोई सौदा नहीं करना, मुझे अपनी जान ज्यादा प्यारी है, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ। तभी मनोज मंगा कहता है कि मुझे भी कोई सौदा नहीं करना और मैं भी जा रहा हूँ। लेकिन उन्हें पता नहीं था कि शैतान से किया हुआ सौदा ऐसे नहीं तोड़ा जा सकता, जिस वजह से जैसे ही वो दोनों वहां से जाने लगते हैं तभी अचानक उनके शरीर फट जाते हैं। अभी देखकर डामर के टुकड़े की फट जाती है और वो कहता है कि बहनचोद मैं तो सौदा पूरा करके ही रहूंगा। जिसके बाद वो गंगू गंडमरी से पूछता है कि अब हम उन चूजों को पकड़ेंगे कैसे। तभी गंगू गंडमरी के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो अपना फोन निकालकर सीधा चुन्नीलाल के बाप को लगाती है, जो कि गंगू गंडमरी के बाप के साथ बैठकर गांजा फूक रहा था। फिर वो उसको बताती है कि मैं और चुन्नीलाल यहाँ पर गचागच करने आए थे, लेकिन मुझे लगता है कि शायद उसने कुछ ज्यादा ही गचागच कर लिया, जिस वजह से वो उठ भी नहीं पा रहा, तो प्लीज आप लोग यहाँ पर आकर हमें वापस ले जाएं। अभी सुनकर उसका बाप कहता है कि ठीक है। जिसके बाद वो गंगू गंडमरी के बाप के साथ उन दोनों को लेने के लिए निकल जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम उन दोनों को देखते हैं जो कि शालू शौकीन के बाप के एक पुराने घर में आते हैं और उनके बेसमेंट में जाकर छुप जाते हैं। अब क्योंकि चुन्नीलाल ने शालू शौकीन की जान बचाई थी तो वो उसे इंप्रेस हो जाती है और उसके पास आकर उसे चूसने लगती है। तभी चुन्नीलाल भी इस मौके का अच्छे से फायदा उठाता है और वो भी उसे पटक कर घोड़ी बना देता है। अब दबाकर घचाघच करने के बाद जब वो दोनों वहां पर लेटकर बातें कर रहे थे तभी वहां पर चुन्नीलाल का बाप आ जाता है और उसे बेसमेंट से बाहर आने को कहता है। लेकिन तभी शालू शौकीन उसे रोक देती है और उसे कहती है कि सुबह होने में सिर्फ एक ही घंटा बचा है, इसलिए प्लीज तुम एक घंटा और रुक जाओ। लेकिन चुन्नीलाल को अपने बाप की चिंता हो रही थी कि कहीं गंगू गंडमरी उसे ना मार दे, इसलिए सेफ्टी के लिए वो कुछ हथियार उठा लेता है और शालू शौकीन के साथ बाहर आ जाता है। वहीं उनके साथ डामर का टुकड़ा भी होता है, जिसको देखकर चुन्नीलाल उस पर तीर चलाता है, लेकिन उसका निशाना मिस हो जाता है। अब ये देखकर डामर का टुकड़ा भी तलवार उठा लेता है और वो उनको मारने के लिए जैसे ही आगे बढ़ता है तभी ऊपर से झूमर आकर सीधा उसके ऊपर गिरता है और वो वहीं पर टपक जाता है। इसी दौरान वहां पर गंगू गंडमरी भी आ जाती है और चुन्नीलाल के बाप को बताने लगती है कि गचागच के बाद ये पूरी तरह पागल हो चुका है। अब गंगू गंडमरी को देखकर चुन्नीलाल घबरा जाता है और शालू शौकीन को लेकर वहां से भाग जाता है। वहीं गंगू गंडमरी भी उनके पीछे जाने लगती है, लेकिन तभी उसका बाप उसे रोक लेता है और कहता है कि चलो मेरे साथ घर चलो, लेकिन गंगू गंडमरी उसे मना कर देती है और उसके दोनों हाथ काटकर उसे मार डालती है। वहीं चुन्नीलाल का बाप भी उसके पीछे आ जाता है और उसे अपनी बातों में लगाकर उसे बेहोशी का इंजेक्शन दे देता है, जिसके बाद वो उसे अपनी कार में बिठाता है और उसे वहां से वापस ले जाता है। वहीं दूसरी तरफ शालू शौकीन भाग रही होती है, लेकिन तभी वहां पर गंगू गंडमरी पहुंच जाती है और उसे पकड़ लेती है। उधर नुन्नीलाल को जब होश आता है तो वो अपने बाप को वहीं छोड़ देता है और उनकी कार लेकर शालू शौकीन को बचाने के लिए वापस उस आइलैंड की तरफ जाने लगता है। वहीं हम गंगू गंडमरी को देखते हैं जिसने शालू शर्मीली को वहां पर बांध कर रखा हुआ था। इसी दौरान वहां पर चुन्नीलाल भी आ जाता है और उसे कहता है कि चाहे तुम मुझे मार डालो लेकिन शालू शौकीन को छोड़ दो। इस पर गंगू गंडमरी कहती है कि तुम सभी मरोगे लेकिन पहले उसका काम पूरा हो जाए। चुन्नीलाल पूछता है कि किसका काम? तभी हम देखते हैं कि पानी में से भटकती भोसड़ी निकलती है और ये सारा खेल उसी ने ही प्लान किया था। वहीं शालू शर्मिली भी उसे पहचान लेती है और कहती है कि बचपन में ये मेरी भी बेबी सिटर थी और इसी की वजह से ही मेरे पेरेंट्स का एक्सीडेंट हुआ, लेकिन पूरी जिंदगी उनकी मौत का इल्जाम मेरे पर लगता रहा। इसके बाद गंगू गंडमरी चुन्नीलाल का खून निकालती है, जिस दौरान वो सभी चूतिए वापस जिंदा हो जाते हैं क्योंकि वो सभी पहले से ही भूत थे और उन्हें मारा नहीं जा सकता था। फिर चुन्नीलाल के खून को बलि दिए हुए इंसान के खून से मिक्स कर दिया जाता है, जिसको पीने से उनकी सारी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। फिर वो सभी एक एक करके उस खून को पी लेते हैं, जिसके बाद उनको लगता है कि शायद अब उनकी इच्छा पूरी हो जाएगी। लेकिन तभी हम देखते हैं कि उन सभी को उल्टी होने लग जाती है और उन्हें पता चलता है कि चुन्नीलाल अब मासूम नहीं रहा, क्योंकि कुछ ही देर पहले उसने शालू शौकीन के साथ गचागच किया था। अब क्योंकि उनका शैतान से किया हुआ सौदा टूट चुका था, इसलिए वो सभी मारे जाते हैं। फिर भटकती भोसड़ी उन्हें बताती है कि ये सब मेरा ही प्लान था और मुझे पता था कि चुन्नीलाल अब मासूम नहीं रहा, लेकिन मैंने फिर भी ये किया क्योंकि ये सब अब मैं खत्म करना चाहती हूँ। इसके बाद वो उस लोटे को उठाती है और खुद भी उस खून को पीने लगती है, क्योंकि इस सब की शुरुआत उसी की वजह से हुई थी, इसलिए ये सब खत्म भी उसे ही करना था। अब भटकती भोसड़ी को ऐसे मरते हुए चुन्नीलाल का बाप भी देख लेता है और उसे यकीन हो जाता है कि उसका बेटा कोई पागल नहीं है और उसने जो भी बोला था वो सब सच बोला था। तभी चुन्नीलाल शालू शौकीन को पकड़कर उसके बाप के सामने ही चूसने लगता है, जिसको देखकर उसका बाप खुश हो जाता है और उसे कहता है कि अब तो तुम्हें हिलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसी के साथ ही ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है।